अगर बात करते हैं किसी एक कम्यूनिटी की या किसी देश की, किसी राज्य की तो हम कुछ जनरल बाते करते हैं हम कहते हैं कि इस देश के लोग ऐसे होते हैं एक इमेज बना के रखते हैं वो उस देश की बनाई है इमेज कि कहेंगे एसियन लोग ऐसे होते हैं यॉर्पिन लोग ऐसे होते हैं अमेरिकन लोग, आस्ट्रियन लोग सब की अलग-अलग image बना के हम रखते हैं African लोग इसी परकार अलग-अलग समुदाएं की अलग image बनाते है कहते हैं फलाना समुदाए बहुत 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 होता है फलाना समुदाए बहुत सुन्दर होता है उस समुदाए के लोग बहुत लंबे होते हैं एक image बना कर रखी है, इसी परकार परिवार की भी एक image होती है, परिवार की भी एक personality होती है, उसका भी concept होता है, self image होती है, और उस self image को परिवार बदलना नहीं चाहता, क्यों? क्योंकि तो self concept होता है, वो जब तक नहीं बदला जाता, जब तक कि उसको बदलने के लिए conscious परियास ना किये जाएं, परिवार के अंदर कोई एक वेक्ति किसी किसम को वेवार करता है, अगर वो वेवार छोड़ देता है, तो दूसरा वेक्ति वैसा वेवार करना शुरू कर स लगता है, इस परिया को homeostasis कहते हैं, homeostasis का मतलब हुआ कि हम जिस रूप में रहते हैं, जिस safe territory, जिस comfort zone में हम रह रहे होते हैं, उस comfort zone को बदलना नहीं चाहते हैं, अगर उसो कुस बदलाव आता है, तो फिर से पहले वाले हालत में आ जाते हैं, इसके लिए एक उधारन द बोलते हैं, इसका मतलब क्यों होता है? इसका मतलब साफ है, अगर मावलो एक इनसान सराफ पीता है, सराफ पी के घर में जैसा वेवार करता है, अच्छा या बुरा, लड़ाई जगडे का, उच्छा बोलने का, या चुप चाप सोने का, whatever, जो वेवार करता है, अगर वो इ अंदरुनी एक सेल्फ इमेज है, वो डिस्टरफ हो जाती है, उसको बचाया रखने के लिए, या दोबार होमिस्टेसिस पर आने के लिए, कोई और वहकती शुरू कर देता है, इसलिए सरावी का बेटा सरावी हो जाता है, ये प्रक्रिया, हमारे हीलिंग प्रोसेस में, ब ये उसकी ठरेपी करते हैं, तो हमारा कोशिस है कि उसका वैवार बदल जाए, और अमोमन ऐसा होता है, वैवार बदल भी जाता है, लेकिन, जब वही वैवार प्रिवार के अंदर होना शुरू होता है, जो कि पहले नहीं होता था, यानि बदला हुआ वैवार जब प्रिव अगर हम पूरे परिवार को एज यूनिट माल लेते हैं और पूरे परिवार से इंट्रेक्ट करते हैं तो जो चेंज हमने कलाइंट में लाए हैं उस चेंज का जो परिवार के अधर मेंबर के साथ काउंसलिंग करके उनको भी सुई रूप से तयार करने की जरूरत होती है अगर हम त्यार करेंगे नहीं तो कोई न कोई या तो वही वेक्ति दुबारा से उस परकरियम आ जाएगा अगर वह चेंज हो गया है तो कोई दूसरा वेक्ति उस परकार के कारे करने लगेगा जैसे के एक एक्जामपल लेते हैं बैड वेटिंग का जो बच्चे बिस्तर गिला करते हैं सोते हुए हमने सुना है कहते हैं कि बच्चों की जो समस्या होती है वो बच्चों की कम होती है पेरेंट्स की ज्यादा होती है यानि वो problem असल में parents की होती है जब बच्चा बिस्तर गिला कर रहा तो parents की problem कहां से होगी क्योंकि वो एक परपद से बिस्तर गिला कर रहा है ना जानती हुवी अवचेतन मन से वो माबाब का ध्यान चाह रहा है अपने उपर attention चाह रहा है उस हालत में उसके माबाब से मिलना बहुत जरूरी है माबाब को यह counsel करना जरूरी है कि बच्चे को appreciate करना शुरू कर दें जो जो गुन उसके हैं उन्हों की तारीफ की जो तारीफ करें जो genuine जो बाते हमेसा बच्चे को कहें यानि बच्चे को recognition दें उसके वर्थ की जो उसको वर्थ आता है उसको योगता है तो यानि वो change parents के behavior में भी आनी चाहिए तब ही जाकर bad waiting का बिस्तर गिला करने वाला जो ये जो ये problem है तब ही जाकर ठीक होगी नहीं तो वो फिर आ सकती है वो ठीक नहीं होगी यानि पूरे परिवार को as a unit मान कर अगर आप treatment करेंगे तो आपका जो treatment होगा जो इलाज होगा वो ज़्यादा परभाव शाली होगा उसके बनिस्वत की आप एक ही व्यक्ति का treatment कर देते हैं क्योंकि आप लोग जो treatment कर रहे हैं जो counseling कर रहे हैं ये कोई बहुतिक कारिय नहीं है ये विचारों में change लाने का कारिय करम है और विचारों में change एक बहुतिक change नहीं होती वो एक वेवार में change आती है तो उसके लिए हमने परिवार से मिलना है क्योंकि वेवार कभी अकेले में नहीं होता वो एक प्रिष्ट भूंवी में होता है एक वातावर्ण में होता है इसलिए परिवार से मिलना जरूरी है हमेशा अज़र भी हम किसी बच्चे का खास और पे हीलिंग करते हैं या थ्रेपी देते हैं तो हमने पेरिंट्स का और घर की हालात का पुरा समझना है इसी परकार जो बड़े का करते है उस वक्त भी हमें जाने की जरूरता है कि परिवार में किस परकार का महौल रहता है किस परकार की बाते होती है और लोगों वापस में सम्मद किस परकार की चलते है वो सारा हमें सम्झेना जरूरी होता है अगर आप सकता होती है तो परिवार के दुसरे मेमिबर से बात करना चाहिए लेकिन ये बात आप आप सकता के नहीं आप पाएंगे ये जरूरी है आप बात जरूर करें अगर उसका ठीक से उसका इलाज अब देखना चाहते हैं तो आप family को as a unit मान कर उसका treatment करें